Inter-Religion Marriage को लेकर के आप, आपने खैर अपने विचार पहले भी रखे हैं, लेकिन हम इस मंच पे, jagran manthan के मंच पे एक बार ये सवाल ये लेना चाहेंगे कि इंटर रिलीजन मैरिज को, शादी को लेकर के क्या कहेंगे आप?
देखिए, मैंने पहले भी ये बात बोली है कि इंटर रिलीजन मैरिज में एक बहुत बड़ा इशू बस यही आता है कि आपके जो कुछ जीवन जीने के जो तरीके हैं वो मैच नहीं कर पाते। आप कुछ और सोचते हैं क्योंकि आपको बचपन से जो अपब्रिंगिंग मिली है, जो सिखाया गया है वो अलग है, क्योंकि हर धर्म के तौर तरीके अलग होते हैं, जीने के तौर तरीके अलग होते हैं। रिलीजियस फैक्टर छोड़ दीजिए, जीने के तरीके अलग अलग होते हैं। जैसे एक धर्म है, यानी हमारा सनातन धर्म है, जहाँ कहा जा रहा है कि आपको किसी जीव की हिंसा नहीं करनी, मारना नहीं है। वहीं एक दूसरा धर्म है, उसको बचपन से ही बच्चे को मांस खिलाया जा रहा है, उसके लिए वो नॉर्मल है, उसके लिए खाना है। तो अब वो दोनों एक जगह एक छत के नीचे एक ही साथ में कैसे कंटिन्यू कर पाएंगे? एक छोटा सा एग्जाम्पल है, ऐसे बहुत सारे खाने में, पहनने में, सोने में, बोलने में, सब में डिफरेंसेस होता है। तो वहाँ फिर दोनों का एक दूसरे से कनेक्शन होना, और अब फिर नेक्स्ट बात आती है कि आगे आने वाली जनरेशन को आप क्या दोगे, वो कंफ्यूज हो जाएगी, उसको नहीं पता उसको क्या फॉलो करना है, उसको कहाँ जाना है, एक रास्ता नहीं है, एक मंच नहीं है। तो इस हिसाब से मेरे विचार से आपको अपने ही रिलीजन में, अपने ही जो धर्म है जिसको आप मानते बचपन से आए हो, उसी में ही करना चाहिए, ताकि आपके आगे वा-, आने वाले बच्चे भी संस्कारी बने, अपने धर्म से जुड़े हुए रहें।